नमस्कार, City Post live में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिप्रा। आइए देखते हैं अब तक की बड़ी खबरें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व जैव ईंधन दिवस के अवसर पर विज्ञान भवन में विविध जनसभा को संबोधित किया। कार्यक्रम में उन्होंने बायो CNG पर बात की। PM modi ने अपने संबोधन में कहा कि जल्द ही भारत के गांवों में भी CNG वाहन नजर आएंगे। PM modi ने आगे कहा कि देश में 2022 तक पेट्रोल के साथ 10 प्रतिशत ethanol मिश्रण, 2030 तक 20 प्रतिशत हासिल करने का सरकार ने लक्ष्य ले रखा है। pm ने आगे कहा कि सभी कृषि अपशिष्ट और खराब वस्तुओं का उपयोग ethanol के उत्पादन के लिए करने के लिए किया जा सकता है। राफेल डील मुद्दे को लेकर सप्रंग अध्यक्ष सोनिया गांधी की अगुवाई में मोदी सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। संसद परिसर में महात्मा गांधी की प्रतिमा के सामने विपक्ष ने इस मुद्दे को लेकर प्रदर्शन किया। बता दें कि मानसून सत्र के अंतिम दिन राज्यसभा में राफेल डील के मुद्दे पर कांग्रेस party ने केंद्र सरकार को घेरा है। साथ ही आज ही तीन तलाक के संबंधित बिल राज्यसभा में पेश किया जाएगा। चारा घोटाला मामले में लालू प्रसाद को बड़ी राहत मिली है। रांची हाईकोर्ट ने उनकी जमानती अवधि को पांच दिन के लिए बढ़ा दिया है। 20 अगस्त तक आरजेडी सुप्रीमो अब बाहर रह सकेंगे। बता दें कि 15 अगस्त को उनकी जमानत अवधि खत्म हो रही थी। आरजेडी ने नीतीश सरकार पर हमला बोलने के लिए आंदोलन की शुरुआत कर दी है। पूरे राज्य में प्रखंड स्तर पर तेजस्वी यादव आरजेडी को मजबूत करना चाहते हैं। इसको लेकर सभी जिला मुख्यालयों में कार्यकर्ताओं को एकजुट होने को कहा गया है। गुरुवार को आरजेडी ने संकल्प दिवस मनाकर राज्यव्यापी आंदोलन का बिगुल फूंक दिया है। पूर्व से निर्धारित राष्ट्रीय जनता दल द्वारा गिरती विधि व्यवस्था के विरोध में शुक्रवार को गया बंद कराया गया। इस बंद में राष्ट्रीय जनता दल के अलावा कांग्रेस, हम party, लोकतांत्रिक जनता दल सहित अन्य राजनीतिक संगठन के कार्यकर्ता एवं नेता शामिल हुए। स्थानीय गांधी मैदान से जुलूस निकालकर शहर के विभिन्न चौक चौराहों से होते हुए जुलूस टावर चौक तक पहुंचा। हालांकि इस बंदी और जुलूस को प्रशासन द्वारा इजाजत नहीं दी गई थी, बावजूद इसके जुलूस निकालकर बंद कराया गया। बंद को देखते हुए प्रशासन ने सुरक्षा के कड़े प्रबंध कर रखे हैं। ज्यादा जानकारी के लिए लॉगिन कीजिए City Post live dot com. बस एक क्लिक में सभी खबरें।